नमस्कार प्रकाशक के पटल पर बैठक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज की ये बैठक कुछ विशिष्ठ छोड़तर जाएगी आपके पास और कुछ विशिष्ठ लेकर जाएगी आपके पास, आपसे और हम सभी जो यहाँ पर मौजूद हैं स्वागत कर रहे हैं आज बैठक में उनका जिनकी कहानी हम पढ़ने वाले हैं हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रसिद्ध लेखी का अलका सिनाजी बहुत सुन्दर कहानिया गड़ती हैं बहुत सुन्दर कहानिया रचती हैं और जितनी सुन्दर लेखनी हैं उनकी उतना ही सुन्दर उनका मन है उतना ही सुन्दर उनका रवहार है उतना ही सुन्दर उनका बोलना है के उनकी बागचीद के साथ इस तरह से मनजुरा कि मुझे लगा कि कुछ कहानियां पढ़नी चाहिए उनकी जितनी भी कहानियां पढ़िए सबी बहुत पसंद आई बहुत ज्याद pillar को चूने वाली कहानि एक असर छोड़ जाने वाली कहानी लेकिन हमने वो कहानी चाटी है जिसमें हम आपको पढ़ कर सुना पाएं जिसमें ज्यादा से ज्यादा समवाध हो ये कोशिश की तो इसलिए हमने एक कहानी चाटी गुड्डो का स्कूल और आज इस कहानी का हम पढ़ेंगे मैं और पूनम एहमद जी जानिवाने लेखी का पूनम एहमद जी हमारे साथ है पलंग पर रखा था गुड़ो का स्कूल उनिफॉर्म वाइट शर्ट ब्राउन स्कूर्ट मैं उसे ड्रेस पैनाने लगी तो भोली मन्त्र मुग सी देखने लगी मैंने नजर उठा कर देखा उसने पनलू से अपनी आँखे रगड़ ली बोली मुश्किल से 35 की होगी पर है बिलकुल दादी अम्मा मेरी दादी ने ऐसे ही आशेश देती थी खुची होया गम जट उनकी आँखे भराती रिक्षे की घंटी की आवास से तंदरा भंग हुई मैं गुड़ो को लेकर नीचे गई और उसे रिक्षा में बिठा दिया गुड़ो बहुत खुश थी डिबबंद रिक्षे की खिड़की से वो दूर तक हाथ हिलाती रही मैंने देखा बालकनी में खड़ी भोली भी उसे हाथ इलाकर बाय करती जा रही थी उपर आकर मैं भी अब जल्दी जल्दी ओफिस के लिए तयार होने लगी भोली भी अपना काम निफ्टा चुकी थी मेरे हाथ एक पल को ठिठक गए पर अगले ही पल मैंने ताला चाबी उठा लिया भोली के साथ साथ खुद को भी जैसे आश्वस्त किया भोली मैं फोन करती रहूंगी दफ्टर से भोली ने मेरे हाथ से क्रेच पहुँचाने वाला समान ले लिया मुझे बड़ी राहत हो गई कम से कम मेरे दस मिनट तो बचा ही लिये थे उसने शाम को भोली मुझसे भी पहले आई खड़ी थी मैंने दर्वाजा खोला गुड़ो चहक रही थी गुड़ो हाथ मटका मटका कर स्कूल में सिखाई पोयम की लाइन सुनाने लगी भोली मुझ खोले उसकी हरकतें देख रही थी भोली के साथ उसकी आट-तस साल की बच्ची भी गुड़ो की पोयम सुनकर ताली बजा रही थी बीबी जी का हमरे बिंदिया भी पढ़ सकती है गुड़ो रानी के स्कूल में चार सो रुपिया महिना मैंने मनी मन हिसाब लगाया पर अगले ही पल भोली के बुझते चेरे को देखतर जवाब दिया क्यों नहीं बोली इसे सरकारी स्कूल में डाल दो वहां तो मुफ्त है पढ़ाई मुफ्त नहीं बीबी जी हम पैसे देंगे बिंदिया भी जाएगी गुड़ो रानी के स्कूल में हाँ भोली चेहक कर कहने लगी तो मैं हस पड़ी, क्यों किया सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती होती तो तुम ने कहे नहीं डाला गुढ़ रानी को सरकारी श्कूल में भोली ने कहा तो दिया, मगर कहते ही भाप लिया कि वो अपनी आवकाँद से अधिक बोल गई है मैं गुस्से से भर उठी, मैंने ही मुल लगा रखा है इसे, मन ही मन्तै किया, इससे अब फाल्तू बात नहीं करूंगी भोली जेवती से बिंदिया से कह रही थी तीन साल से उपर हो गई है बोली को मेरे घर काम करते हुए तब गुडू पैदा ही हुई थी, जब इसने मेरे घर का सारा काम संभाला था खाना बनाना, कप्ड़े ढ़ोना, और तो और गुड़ू को नहलाना, तेल लगाना भी और गुड़ू का काम तो इसने अपने आपी ले लिया था एक दिन में गुड़ो को गोद में लेकर तेल लगा रही थी, कि बोली, बोल पड़ी और उसने जो कस कस कर तेल रगड़ा की लड़की छेड घंटा चैन से सोती रही सबसे वो खुदी उसका नहलाना धुलाना करने लगी मैं बड़ड़ाती रहती, अरे बोली देखो, तड़की फिसल जाएगी, दोलो हातों से पकड़ो और वो हस्ती भी, उसे एक हकेली में पढ़कर नहला लाती मुझे याद है, एक दिन गुड़ो खूब रो रही थी, समझी नहीं आ रहा था कि वो प्यो रो रही है मैं उसे डॉक्टर के पास ले जा रही थी, कि भोली आ गई, शाम की ड्यूटी पर उसने गुड़ो को गोध में ले लिया, फिलाया डुलाया, फिर उसे पलंग पर लिटा दिया फिर एका एक गुड़ो की दोनों बाजुओं को पकड़कर जटके से उठा लिया अरे-अरे, बच्ची का हाथ उखड जाएगा, क्या करती वो भोली? मेरी सांस उपर नीचे हो आई थी, मगर उसके ऐसा करते ही गुड़ों ने रोना बंद कर दिया और कुछ देर में नॉर्मल भी हो गई, उस घटा के बाद से मैं भोली को बहुत अपना समझने लगी थी बहुत बोलती थी भोली, हर समय उपदेश देती रहती, उलाने देने से भी बाज ना आती अईसे कहीं बत्ते बाले जाते हैं भी में जी, देखो ना धंडे चड़ रही है, अबसे आधी बाजू का सूटर पहनाया करो बिटिया को पुछ मिलाकर मैं उस पर बहुत भरोसा करती थी, और उसके बिना मेरा काम नहीं चल सकता था पर आज, आज उसकी बात पर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, बोली ने आटा गुन कर सबजी काट दी थी, जाने से पहले फिर मेरे नजदीक आकर खड़ी हो गई, मैंने मूँ उठा कर देखा, तो कुछ जिज़क्ती सी बोल पड़ी बेवी जी, हम कह रहा थे, हमारी पगार में से साव रुपिया जो तुम आपके पास रख लिया करना है, और हम बकरते ले लिया करेंगे, ठीक है मन को मेरा खिन था ही, मैंने जट मना कर दिया, भोली मुझे नहीं पढ़ना इन रुपे पैसों के चतर में, वो दुबारा पूछने का साहस ना कर सकी, बिंदिया के साथ चुप चाब बाहर चली गई, मैंने दर्वाजा बन कर लिया, उस रोज भोली काफी देर से आई, मैं के रोज रोज के जहगडे से मेरा ताम खा हर्ज हो जाता है, भोली, ऐसे कैसे चलेगा, आज मेरा ओफिस फिर लेट करा दिया तुमने, बेबी जी, हमने बिंदिया को स्कूल भेज़े खा ते रुपिया जोर रखे थे, हमार मरत ने तारू मेले सब पैसों की, वो आचल के छोर से आँखे रगणने लगी, मेरा चड़ा पारा एप दम से नीचे उतर आया, मुझसे कुछ कहते ना बना, मैं जानती थी, कि भोली बिंदिया को पढ़ाने के लिए इतनी उत्सुख थी, मेरी चुप्पी भोली को और भी तोड़ गई, वो भिफर पड़ी अगर तुम अमरी पगार से सो रुपिया अपने पास रखी लेती, तो का भी गड़ जाता बीदी तुमारा? अरे, क्या कह रही हो भोली? कोई एक बार की बात है, हर महीने चार सो रुपे जोड लोगी तुम? अपने पास चादर मुताबिक पहलाने चाहिए, जरूरी है गुड़ों के स्कूल में पढ़ाना, सरकारी स्कूल में क्यों नहीं डाल देती, अगर इतना ही शौक है पढ़ा मैं एक सांस में बोल गई, भोली बिल बिला कर रह गई, क्या कहती, अपना घर तो चला नहीं पाती, बेटी को पढ़ाएगी अंग्रेजी स्कूल में, मैंने ताला चाबी उठाते वे का, भोली, शाम को कर लेना कपड़े, देर हो रही है मुझे, ओफिस में मन थोड़ा, ल मुझे याद है, कई बार जब मैं गुड़ों के रोने से परिशान हो जाती, तब वही तो संभालती थी इसे, बेवी जी, हमका लगत है बिटिया का पेड दुखा थे, अल्ला, सरसो की पोटली बना के हम से इक देते हैं, कई बार आखे मठकाती, तरा मान उश्दी बताती, तुई बून चाती का दूद, बिटिया के नाभी बिटर काई देओ, अब देखे, बुखा तुरते उतर जाएगा, और सचमुच ऐसा ही होता, मैंने उसका सारा एहसान पल भर में उतार दिया था, मेरा मन उलानी से भर उठा, मुझे ध्यान है, जब से उसने गुड़ों को घर का काम भी छूट गया था, मैंने महिने के अंत में उसे सो रुपया अधिक देविये थे, उसने दोबारा पैसे गीने, और फिर पल्लू मुमे दबा कर हसने लगी थे, मैंने कितना कहा, तुम्हारी मेहनत के पैसे हैं बोली, तुम्हारा काम बढ़ गया है न, मगर को नहीं मानी, तो नहीं मानी, क्याने लगी? हम तो भच्ची के साथ जरा हस खेल लेते हैं, कोई पैसों के लोग से थोड़ी ही सब कर दे, मेरा मन खुद को धिकार रहा था, आज मैंने ठीक नहीं किया, मुझे इतना नहीं कहना चाहिए था, शाम को भोली आई, शान, निर्विकार से, चुक चाप कपड़े धोती रही, मैं गुड़ों को होंबों करा रही थी, वो कपड़ों की बाल्टी लिए बालकनी में जाने लगी, तो एक पल ठिठक का रूथी फिर चली गई, मैंने देखा वो आचल के छोर से अपनी आखे पोच रही थी, मन में आया, कि मैं ही भरदूं इसकी बेटी की तीस, पर मैं ही कौन सी सेट साहुकार थी, मैं अन्य मनस्प हो आई थी, गुर्दों को पड़ाने में मन नहीं लग रहा था, बूली कपड़े डाल कर लोटी, तो समझोते की आवाज में पूछ वै थी, मेरे चेरे पर आशा की किरन दोड़ गई, हाँ हाँ, रखेंगे यो नहीं भोली, तुम ले आना उसे, मैं साथ चलूँगी, हम उसका स्कूल में नाम लिखा कर आएंगे, हम दोनों ने तैय किया कि सॉमवार को सुबह भोली बिंदिया को लेकर मेरे घर आ जाएगी, फिरम साथ जाकर नस्दीक के स्कूल में उसका नाम लिखा आएंगे, शुक्र, शनी, इतवार और फिर सॉमवार, मैं बेसबरी से इनकजार करने लगी, मैंने उफिस में पहले ही कह दिया था कि सॉमवार को मुझे आने में देर हो जाएगी, मैं खुश थी कि अब बिंदिया भी पड़ सकेगी, आज सॉमवार था, मैं जल्दी से उठी, आज विशेश उत्साह था मुझमें, मगर भोली, रोज की तरह अपने समय पर आई, और बिंदिया को साथ नहीं लाई, मैंने हैरानी से पूछा, तो उसे धिहान आया, हाँ, हाँ, जे तो है सॉमवार, हरे छोड़ो बीबी जी, हम अहीरीन सब का बच्चा का पहेगा, अब पढ़े के कौंसा की लगतर बन जाएगा, छोड़ो, कहते वे वो फिचिन में घुज ग मगर भोली ने, अपने मशीनी अंदाज में बरतन मालने शुरू कर दिये, साथ साथ मुझे ही समझाने लगी, प्रीबी जी, पिता पढ़े लेगी मिलिया, हाँ, और फिर पढ़े नेने से ही काउन सी नकरी लग जाती है, देखे नहीं, चाथिस नंबारे ले भाया जी को, पढ़े लिखे हैं, कबसे भटक रहे हैं, आ नहीं तो, मैं खीज कर अपने कमरे में आ गई, बेकार है इन चकरों में पढ़ना, इनको कितना ही समझालो, ये आगे बढ़ने वाले नहीं, शाम को गुड़ो हाथ नचा नचा कर बता रही थी, कि मैम ने उसे डांस में रखा ह है, भोली और बिंदिया भी उसका दांस देखने लगे, मैंने बोली को फिर समझाना चाहा, कि वो चाहे तो हम कल चलते हैं, बिंदिया का नाम भी स्कूल में लिखा देंगे, लेकिन बोली को ना मालूम क्या हो गया था, नहीं मानें, तो नहीं मानें, शोड़ो पर हाई लि करचा तो चला लेगी ना, क्या बोली, बिंदिया से काम कराओगी, इतनी छोटी सी बच्ची से, हाँ बात करती हो बीबी जी, छोटी कहा है, अरे दो चार साल में तो हम उसे भी आई देंगे, बीबी जी, देखो ना, किसी घर में थुड़ा काम माम दिला सको, तो जड़ा बिंदिया के लिए देख लिए, मैंने खीज कर हाथ जोड़ दिये, इसे समझाना बेकार था, घर फैला पड़ा था, मैं सामान व्यवस्थित करने लगी, तो गुड़ों ठुनकने लगी, पामा, पहले मेरा होव करा तो, में तो नाम कुस्सा करेगी, मैं अचाना की भूली को हवाज लगा बैठी, भूली, बिंदिया को मेरे ही घर ले आया करो, घर संभालने में मेरी मदद कर दिया करेगी, मैं ही दे दिया करूंगे इस काम के 100 रुपे, अगले रोज से भूली बिंदिया को नियम से लाने लगी, मेरे सामने ही तो बड़ी हुई थी ये बच्ची बैठी, अब मुझे अपने और घर के लिए कुछ अतिरिक समय मिल जाता था, एक दिन में अपने काम में लगी थी कि मुझे दूसरे कमरे से उंचे स्वर में गुड़ो के दांटनी की आवास सुनाई पड़ी, मैंने जल्दी से दूसरे कमरे में जहांकर देखा, तो हसी आ बिंदिया गुड़ो की छोटी सी कुर्सी पर कान पकड़ कर खड़ी थी, और गुड़ो मेरी चुन्नी को साड़ी इतर अलपेट कर, टीचर बनी उसे कॉपी दिखा कर दांट रही थी, जब आप A, B, C लिख सकते हो, तो किसों नहीं लिख सकते हैं? मैं जठकर गुड़ो के पास पहुँची और हैरत से गुड़ो के हाथ से कॉपी छीनी, अरे ये किसने लिखा है? मुझे अचानक आया देख सक, गुड़ो सत पका गई, पर फिर चोड़ी होकर बोली, इससे ने लिखा है ममा, पिंदिया ले, पर देखो न, की नहीं लिखत मैंने चेहकते में भोली को आवाज दे, देख भोली, तेरी बेटी लिखना सीख गई है, मैंने कॉपी, भोली ही और बढ़ा दी, भोली ने कॉपी ले ली और कलेजे से लगा ली, अरे देख तो भोली, अंग्रेजी लिखी है इसने मैंने देखा इसकी बंद आखों से जर्णा फूट पड़ा था, ठंडा और संतोश भरा, थैंक यू, थैंक यू, तो आज की इस शाम को अब विराम देने का समय आ गया है, अलका जी को हेर सारे धन्यवाद के साथ, अब हम विदा लेंगे लेकिन उससे पहले हमारे साथ, जो भी आज नए हमारे साथ, जो नए सुनने वाले जुड़े, उनसे या नुरोध है मेरा, कि प्रकाशक के पेज को लाइक करें, और ताक प्रकाशक के पेज से जुड़े जुड़े भी और हमें हमारा प्रोचान हमें मिलेगा इससे, आपके जुड़ने से, तो अब आज की शाम्पू यही पर विराम दे रही हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, अलका जी, बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद कि इसके साथ इसके पाफ़क जुड़े रहें, हो उसका संबल होते हैं, जैसे चाहिए कलम को लिखने के लिए, वैसे ही लेखों को यह परिवार चाहिए, जो आपने दिया है इस बैज़क के माद्यम से, मैं आप सभी का बहुत बहुत आपार्यवाद धन्यवाद धन्यवा झाल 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 झाल